आप सभी कसवागते मेरे यूटूब चैनल अन्जू. आश्यू व्लॉग में आज हमारे गर बनने जा रहा है इल्ली तो मैंने सुच्छा आप लोग साथ इसकी रेशिपी शेयर कर देती हैं आज में इंस्टेंट इडली बना रही है मतलब की रवा किडली बनाने जा रही है बहुत ही जल्दी बन जाता है और तीटी मा वाला काम नहीं है बहुत मैनत करने की जल्दी बन जाएगा एक बर्तर में हमें सुची रेना है रवा किडली बनाने सबसे पहले हमें सुची चाहि एक कप कप सुजी में हमें आधा कप दही लेना है गही नॉर्मल रहेगी तो भी चलेगा को ना खटी ज़्यादा चाहिए ना एक दम मिठी वाली चाहिए तो चलेगा इसको मच्छे से मिला लेते हैं डाही डालने के बाद अभुसमें आधा चमप नमक डालेंगे अभी इन द अब हम इसमें पानी डालेंगे पानी हम 3-4 cup डालेंगे मतलब ना तो एक कप रहेगा ना तो वह आधा कप रहेगा वह रहेगा एक कप रहेगा अधा कप के बीच कब भाग देखिए हम ने इसको मिला लिया एक से इस consistency में आ गया देखिए इस consistency में चोड़ देना है हमको या थो में 15 मिनिट के लिए कम से कम और जादा जादा 30 मिनिट के लिए इसको छोड़ देना है फर्मिन्ट होने के लिए ताकि यह सुझियल के से फूल जाए तेल लगा लेंगे अच्छे से यह सब किये रहेंगे तो हम अब अब आपने प्रण लिए अब उन सलते अपने बैटर की तरफ देखिए हमारे बैटर को रखे हो आदा गंटा हो गया यह फर्मिन्ट हो चुका है हम लोग अपने बैटर को चला कर एक बड़ देख लेचें कैसा है कि इसकी कर्सिस्टेंसी एक दम बराबर है अब हम इस अब हमने बनाया है इसको हम इन सब सांचों में भड़ देते हैं ध्यान रखिएगा यह रवाइडली है इसको थोड़ा ही डालेगा क्योंकि यह बहुत जल्दी डबल हो जाता है समझ लीजे मैंने इसको आपके सांचा अगत बड़ा है तो आपको उसमें आधा ही इडली भरना है मतलब आधा ही बैटरोस का डालना है क्योंकि फूल के फिर बड़ी हो जाएगी मैं सब में डाल ल है कि अपकर अधा है हम पहले ही इडली मेकर में दो गलास पानी डालकर उसको एक बाल आने देंगे ताकि इडली हमारी उसके भाफ से पक सके जब हमारे पानी में अबाल आ जाएगा तब हम इडली के बैटर को इडली मेकर में डालकर उसको बन रख देंगे और धकल लगा देंगे उसके मीडियम आज पर रखकर उसको 15-20 मिनुट तक पकाएंगे ज़्यादा जदा मादे घंटे तक पकाएंगे और वीच बीच में उस इडली पुरी तरह से हो गई है या नहीं देखिए चाकु साफ निकलना ची मतला हुमारी इडली भी हुई नहीं है अब इसको थवा टाइम लगेगा और होने में ऐसे एक दो बात आप चेक कर लो कि पता चल जागा इडली पुरी तरह से हुई है या नहीं देखिए हमने इडली को कंडेनर से उसके निकाल दिया है अब इसको कुछे ठंडा होने देंगे इसके बाद अब हम इसको जब ठंडा हो जाएगा उसके बाद हम इसको मोल्ड से निकालेंगे इसके ठंडा होने के बाद ही निकालेंगे इसको नहीं तो टूट टूटके निकल मैंने चटनी नहीं बनाया था बहुत टाइम हो गया था इसलिए मैंने स्रिफ सांबर और इडली बना दिया है